Hello my dear SSC steno 2023 aspirants, आप सबके लिए ये एक वीडियो छोटा सा लेकर के आया हूँ जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि आइडियल अप्रोच क्या रहनी चाहिए जो भी 23 वाला स्टेनो का एग्जाम देना चाहते हैं, और जो भी डाउट्स वगैरह आप सबने पोस्ट किए थे कम्युनिटी सेक्शन में और आप बहुत ज़्यादा यूट्यूब पे देख रहे हो, इधर उधर मैं देख रहा हूँ, बाकी जो कई नए नए चैनल्स खुल गए हैं और वो लोग जो है हर दिन एक ही वीडियो घुमा फिरा के अलग अलग नाम से बनाते रहते हैं। तो हम लोगों ने सोचा कि चलो एक वीडियो बना के सारे डाउट्स को यहीं पे ख़त्म किया जाए ताकि आपका टाइम बच सके और आप लोग अपने टाइम को प्रोडक्टिवली यूज़ करो। सबसे जो बड़ा सवाल ये है कि वैकेंसीज आएगी कि नहीं आएगी 2023 में। बहुत लोग ऐसा बोल रहे हैं कि सर जितनी भी वैकेंसीज थी एक्स्ट्रा वैकेंसीज तो निकाल करके 2022 में ही डाल दी जाएंगी, तो हो सकता है हमारी वैकेंसीज ही ना आए। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोई भी डाउट अपने मन में मत रखिएगा। वैकेंसीज 2023 में भी आएंगी क्योंकि एक रिक्रूटमेंट का साइकिल होता है। हर साल आपको पता है जो भी डिपार्टमेंट्स है वहाँ पे लोग रिटायर करते हैं, कुछ लोग क्विट करते हैं, बहुत अलग अलग तरह से लोगों का प्रमोशन होता है। तो जो नई वैकेंसीज बनती हैं वो किसी न किसी तरह से फिल होती है। तो हर साल वैकेंसीज क्रिएट होती हैं। वैकेंसीज ज़्यादा होंगी कम होगी ये नहीं कहा जा सकता अभी से, अभी बहुत अर्ली होगा क्योंकि 2022 वाले की ही अभी तक टेंटेटिव वैकेंसीज नहीं आई हैं। तो 2023 में कितनी वैकेंसीज रहेंगी क्या रहेंगी ये नहीं कहा जा सकता। वैकेंसीज हो सकता है कम रहे, हो सकता है ज़्यादा भी रहे, अभी हम लोग कुछ नहीं प्रेडिक्ट कर सकते। लेकिन ये बोलना कि वैकेंसीज आएंगी ही नहीं ये गलत है। बहुत लोग यहाँ पे मैं देख रहा था गलत गलत बातें कर रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। सारी वैकेंसीज यहीं पे खत्म नहीं होगी, वैकेंसीज हर साल क्रिएट होती है, एक पूरा साइकिल चलता है। इसीलिए SSC हर साल एग्जाम्स करवाती है। लगभग हर एग्जाम का आप देखोगे कि हर साल आता है। इवन सीजीएल तो ऐसा हो गया कि साल में अब दो दो बार आने लगा है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। चलो नेक्स्ट बात करते हैं कि exam pattern और syllabus के ऊपर बहुत बड़ा इसमें आपको डाउट्स रहता है। तो exam pattern के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो देखो पैटर्न जिस तरह से चेंज हुआ है, ये डाउट आने का सबसे बड़ा रीजन ये है कि सीजीएल एग्जाम के अंदर पैटर्न चेंज हुआ, सीएचएसएल के अंदर भी पैटर्न चेंज हुआ, दूसरे कुछ SSC के एग्जाम्स में भी थोड़ा थोड़ा पैटर्न चेंज है। मतलब कुल मिला के चीज़ों को जो है CET वाले मॉडल पे ले जाने की कोशिश है। यानी कि CET में क्या होगा आप सबको पता होगा, जो लोग नए हैं उनको बता दूं CET क्या है कि CET बेसिकली गवर्नमेंट ने ये प्रपोज किया था कि जो टीयर वन का जो एग्जाम है, जो प्रीलिम्स का एग्जाम है, वो सारे अलग अलग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का एक साथ कंबाइन करके करवाया जाए, चाहे वो SSC हो, चाहे बैंकिंग हो, चाहे railway हो। तो इधर क्या होता था कि बेसिकली कुछ कुछ ऐसे एग्जाम्स थे जिसके जिसके अंदर आपके टीयर टू तो होता ही नहीं है या मेंस एग्जाम तो होता ही नहीं है। जैसे स्टेनो में ही देख लो, एक प्रीलिम्स आपको देना होता है और उसके बाद डायरेक्ट आप स्किल टेस्ट में जाते हो। सीएचएसएल में भी लगभग लगभग मोटा मोटा ऐसा ही था कि टीयर टू जो था वो तो सिर्फ डिस्क्रिप्टिव था, तो इसलिए उसके अंदर पैटर्न चेंज हुआ। तो एक्सपेक्टेड है, लोग बोल रहे हैं कि स्टेनो के अंदर भी पैटर्न चेंज, देखो पैटर्न चेंज होगा नहीं होगा अभी से नहीं कर सकते, चांस है थोड़ा बहुत कि पैटर्न चेंज हो सकता है, लेकिन अभी से आप उस पैटर्न चेंज को लेकर के अपनी तैयारी पे हॉट लगा दो, ये सही अप्रोच नहीं है। तो exam pattern में कुछ भी चेंज होगा बट syllabus वही का वही रहेगा, syllabus में कोई एक्स्ट्रा चेंजेस नहीं लाए जाएंगे। दूसरी बात है, exam pattern में भी कोई ऐसा मेजर चेंज नहीं ले लिया जाएगा कि जिससे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आए। तो अभी जो आप तैयारी कर रहे हो अभी के syllabus के हिसाब से तैयारी करो, जो आप जीके की तैयारी करते हो, जो इंग्लिश की तैयारी करते हो, जो रीजनिंग की तैयारी करते हो, प्रीलिम्स में आप वैसे ही फोकस करो। एक चेंज वही हुआ है कि अब आपको स्किल टेस्ट के लिए ज़्यादा समय नहीं दिया जा रहा, तो स्किल टेस्ट की आप तैयारी थोड़ा शुरू से ही स्टार्ट कर दो। ऐसा आप नहीं कर पाओगे इस बार से कि आप प्री के बाद तैयारी कर लो स्किल टेस्ट की।
मैथ्स रहेगा कि नहीं रहेगा, हमेशा एज ओल्ड डाउट, बिल्कुल मैथ्स नहीं रहेगा। मैथ्स डालने के लिए इसमें कोई रीजन नहीं समझ में आता, वो लोग डालना चाहिए तो डाल सकते हैं, बट एक कन्वेंशन आप देखो कि जनरली जो सेंट्रल गवर्नमेंट वाले जॉब्स होते हैं मेजोरिटी जगह पे, मैं ये नहीं बोल रहा हर जगह, बट ज़्यादातर जगहों पे स्टेनोग्राफर के एग्जाम में मैथ्स नहीं रखा जाता है फॉर ऑब्वियस रीजंस। तो इसीलिए चांसेस बहुत कम है ये सब चीज़ों से लेकर के आपको डरने की जरूरत नहीं है। अगर मैथ्स इसमें डालेंगे भी तो आपको प्रॉपर अप्रोप्रिएट टाइम मिलेगा उसकी तैयारी करने के लिए। तो अभी से आप मैथ्स के बारे में टेंशन मत लो, जो जीके इंग्लिश रीजनिंग है उसको बहुत ही अच्छा करो, अपना स्ट्रॉन्ग करो, तब आपको फायदा होगा। हाँ, मैथ्स सीखने से फायदा आपको दूसरे एग्जाम्स में जरूर हो सकता है। अभी जैसे सीएचएसएल का फॉर्म ऑन है, चार जनवरी तक उसका फॉर्म रहेगा, तो जो लोग एलिजिबल हैं, जो लोग चाहते हैं वो लोग भर सकते हैं। अगर उनका उनको लगता है कि एग्जाम तक आप वो थोड़ा सा भी मैथ्स अच्छा कर सकते हो, एटलीस्ट 25 में से 15 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने लायक भी आप बना सकते हो, तो फिर आप उसके तरफ जा सकते हो। अदरवाइज स्टेनो के लिए सिर्फ आपको मैथ्स सीखने की अभी से जरूरत नहीं है। दूसरी बात, CET के बारे में बहुत लोगों का डाउट था कि CET आएगा नहीं आएगा। देखो आ, कुछ भी ऐसा एग्जैक्ट गवर्नमेंट ने कुछ बोला नहीं है, कुछ भी देख करके लग नहीं रहा है, ना ही कोई तैयारी है। और इलेक्शन वाले जो एक पहले का ईयर होता है उसमें कुछ भी एक्स्ट्रा एब्रप्ट चेंजेस नहीं लाए जाते इन जनरल। हालांकि ये गवर्नमेंट बहुत उल्टी सीधे काम करने के लिए जानी जाती है तो कह नहीं सकते, बट बहुत हाई चांस है कि CET से आपको डरने की जरूरत नहीं है। कुछ भी CET वगैरह इस बार भी जो नेक्स्ट एग्जाम है उसमें भी नहीं ही आएगा, क्योंकि गवर्नमेंट की तैयारी कुछ खास नहीं है। तो ये था सारी चीज़ exam pattern वाले डाउट्स। आई होप यहाँ पे सारा आपको क्लियर होगा। अभी आपको क्या करना है, जीके इंग्लिश और रीजनिंग की अच्छे से preparation करनी है। अगर आप जीके की अच्छी से तैयारी करना चाहते हैं, एग्जाम ओरिएंटेड तरीके से तैयारी करना चाहते हैं, तो आपको कवरेज मिलेगी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और भी सारे जो, जो सब्जेक्ट यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये आपको कवरेज मिलेगा हमारे Exam Cluster के कंप्लीट जनरल अवेयरनेस कोर्स में, जो कि 26 जनवरी तक कंप्लीट होने वाले हैं। यानी 26 जनवरी तक आपको सारे के सारे वीडियोस वहां पे मिल जाएंगे। अभी वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, अपलोड में टाइम लग रहा है, इसलिए प्राइस उसका थोड़ा कम रखा गया है। साथ ही साथ उसमें आपको अभी न्यू ईयर वाली सेल भी लगाई हुई है, तो अगर आप coupon code N Y twenty three use करोगे तो आपको 23% का डिस्काउंट मिलेगा। एन वाई ट्वेंटी थ्री आपको यूज़ करना है, लेकिन ये पहली जनवरी की लास्ट दो, जो 2023 की जो पहली जनवरी आएगी उसके रात 12 बजे तक ही वैलिड रहेगा, तो उस तक ही आपको यूज़ करने का ये मौका मिलेगा। इतना बड़ा डिस्काउंट पहले कभी नहीं आया था और आगे कभी नहीं आएगा, इसकी गारंटी है। तो इसीलिए अगर आप लोग लेना चाहते हो तो अभी ले सकते हो, काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस पे अभी आपको ये मिल जाएगा। और अगर बाद भी लेना चाहते हो तो बाद में ले सकते हो, ये आपके ऊपर है, मैं यहाँ पे आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ। डेमो वीडियोस वगैरह सब कुछ आपको हमारे ऐप पे मिलेगा और यहाँ पे जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स है वो इंग्लिश मीडियम पे होंगे, लेकिन नोट्स आपकी हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल होंगे। चलो अब बात करते हैं एग्जाम और notification के डेट के ऊपर। कोई भी कॉन्क्रीट रिप्लाई नहीं मिला हमें आरटीआई में। आरटीआई जो हम लोगों ने लगाई थी उसमें वही चीज़ें घुमा फिरा के बोल दी गई हैं कि जो आपने इन्फॉर्मेशन मांगा है उसके लिए हम लोग ऊपर वाले अथॉरिटी से बात कर रहे हैं, आपको वेबसाइट चेक कर लेना चाहिए, इसी तरह की घुमा फिरा की बातें करिए। डायरेक्टली उन लोगों ने कुछ भी जवाब नहीं दिया, तो आरटीआई लगा के यहाँ पे कोई मतलब नहीं है। फिर भी आप अगर बोलोगे तो एक सेपरेट वीडियो में मैं आपको आरटीआई का रिप्लाई भी शो कर दूंगा, कुछ उसमें समझ में आ नहीं रहा वो लोग कहना क्या चाह रहे हैं, तो इसीलिए कहने का मतलब है कि अभी आरटीआई में कुछ भी रिप्लाई नहीं आया। जनरल जो कन्वेंशन है जो हमेशा से चला आ रहा है वो ये होता है कि जब तक प्रीवियस exam का साइकिल कंप्लीट नहीं होता, यानी कि प्रीवियस exam का जब तक स्किल टेस्ट नहीं हो जाता तब तक नेक्स्ट exam का notification नहीं निकालती SSC. लगभग अपने सभी एग्जाम्स में एक तरह से ये कंप्लीट करती है। मतलब साइकिल इन द सेंस कि एटलीस्ट जैसे सीजीएल में अगर आप देखा देखोगे तो एटलीस्ट टीयर टू हो जाने का वो लोग वेट करते हैं, तो यहाँ पे भी वही है कि एटलीस्ट इसका आपका स्किल टेस्ट होने का वेट किया जाना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। यानी फरवरी तक तो कोई भी notification नहीं आएगा। जो प्रीवियस exam का जो स्किल टेस्ट होता है उसके एक से दो महीने के बाद notification एक्सपेक्टेड होता है। तो फरवरी में अगर हमारा स्किल टेस्ट हो रहा है तो हम सोच सकते हैं कि मे बी अप्रैल के आसपास आपका नया notification आ सकता है, यानी अप्रैल के बाद से आप एक्सपेक्टेशन शुरू कर सकते हो कि आपका कोई notification आएगा, ठीक है। तो अभी से इसमें कुछ भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि कॉन्क्रीट रिप्लाई आरटीआई में आया नहीं और किसी के पास भी कोई अच्छा डेटा नहीं है। लेकिन मिशन मोड वाली चीज़ें चल रही हैं, आप सबको पता होगा कि दस लाख जॉब्स देने का जो टारगेट रखा गया है उसको किसी भी तरह अचीव करना है। हर महीने जो है आपके रोजगार मेला वगैरह भी चलवाया जा रहा है। तो इस बार सिनारियो थोड़ा अलग हो सकता है, मे भी थोड़ा जल्दी आए, लेकिन अभी तक का जो कन्वेंशन है मुझे नहीं लगता कि अप्रैल से पहले पहले आपका notification आने वाला है। इसका ये मतलब नहीं कि आप लोग अपनी तैयारी ढीली कर दोगे, तैयारी आपको अच्छे से ही करनी है। आइडियल अप्रोच आपकी क्या रहनी चाहिए? देखो आइडियल अप्रोच के लिए ऐसे तो जो लोग हैं जो, जो कि कॉन्फिडेंट है कि स्टेनो 2022 का वो अपना क्लियर कर लेंगे, वो उसकी इजीली, यानी प्रीलिम्स उसको इजीली क्लियर करेंगे और स्किल टेस्ट के लिए भी वो कॉन्फिडेंट है कि स्किल टेस्ट की भी वो तैयारी अच्छे से कर लेंगे। उनको अभी अपना फुल फोकस स्किल टेस्ट पे देना है। स्किल टेस्ट से पहले उनको कभी भी डेविएट नहीं होना, इधर उधर नहीं जाना। हाँ, जो भी एग्जाम्स आता है, फॉर्म्स आते हैं, आप उनको डाल सकते हैं। फॉर्म डालने में ऐसे भी कोई खास ज़्यादा पैसे तो लगते नहीं, सौ रुपया लगता है, लेकिन आप डेविएट नहीं होंगे। मैक्सिमम फोकस अभी आप 2022 वाले स्किल टेस्ट के ऊपर करेंगे, उसके बाद जो चीज़ें आएंगी वैसे देखा जाएगा। जो लोग भी बॉर्डर पे हैं, यानी हो सकता है वो क्लियर करेंगे या फिर नहीं भी करेंगे, उनका फिक्स नहीं है, या फिर क्लियर भी कर लेंगे तो शायद उनको जॉब नहीं मिलेगा। फाइनल ज्वाइनिंग के फाइनल जब रिजल्ट आएगी तब तक हो सकता है उनको ज्वाइनिंग ना मिले। तो ऐसे लोगों को क्या करना है कि अभी अपने वीक एरियाज पे वर्क करो, प्री वाले जो वीक एरियाज है, और थोड़ा टाइम आपको स्किल टेस्ट पे भी देना चाहिए। यानी दिन का आप सिक्सटी परसेंट हिस्सा प्री वाले एरियाज में दो, प्री को के वीक एरियाज को ठीक करो और फोर्टी परसेंट टाइम अपने स्किल टेस्ट को दो। ये एक आइडियल रेशियो है, इसको अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हो। अगर आपका प्री में मार्क्स अभी से बहुत अच्छा हो गया तो फिर ज़्यादा टाइम आप स्किल को दे सकते हो। अगर आपका स्किल बहुत ज़्यादा अच्छा ऑलरेडी है तो फिर आप मैक्सिमम टाइम आप प्री को दे सकते हो। तो इस तरह से आप अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हो। जो नए एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने कभी भी स्टेनो का exam नहीं दिया ना, यानी उनको ना प्री आता है ना उनकी स्किल टेस्ट थोड़ा अच्छा है, तो वैसे लोग क्या करेंगे, अभी ज़्यादा ध्यान देंगे प्री के ऊपर, मैक्सिमम फोकस आपको प्री पे देना है, लेकिन स्किल टेस्ट आप अभी पूरा छोड़ के नहीं रख सकते क्योंकि अभी से आप तैयारी करोगे तो आपका बिल्कुल स्किल का तैयारी हो जाएगा, बहुत अच्छा से तैयारी हो जाएगा नेक्स्ट exam के स्किल टेस्ट तक। लेकिन कुछ भी हो सकता है, कोई भी बाउंसर्स आ सकता है, जैसे इस बार बाउंसर आया कि स्किल टेस्ट के लिए बहुत कम टाइम मिला, तो अभी भी नेक्स्ट में भी आप एज्यूम करके चलो प्रीलिम्स के बाद स्किल टेस्ट के लिए आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, तो आपको ज़्यादा टाइम यानी सेवेंटी परसेंट फोकस आप प्री पे रखोगे और थर्टी परसेंट फोकस आप स्किल टेस्ट पे भी रखोगे। इसको भी अपने हिसाब से वेरी कर सकते हो, यानी जिनका प्री में फिर धीरे धीरे मार्क्स अच्छा होने लगेगा, जैसे वो लोग वन फोर्टी, वन फिफ्टी टच करने लगेंगे मॉक टेस्ट में, फिर वो धीरे धीरे ज़्यादा टाइम स्किल टेस्ट को दे सकते हैं, लेकिन अभी आपको एक बैलेंस बना करके चलना होगा, ठीक। दूसरे एग्जाम्स आपको देने चाहिए नहीं चाहिए, और किस तरह से आपको फॉर्म भरना चाहिए, किस तरह से तैयारी करनी चाहिए। अगर देखो आपका मैथ्स थोड़ा भी अच्छा है या आपको लगता है अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है कि थोड़ा भी अच्छा आप कर सकते हो, तो फिर सी एच एस एल अभी is a very very good option. अभी उसका फॉर्म चल रहा है, चार जनवरी तक उसकी फॉर्म फिलिंग की डेट है, चाहो तो भर सकते हो। इस तरह के दूसरे भी एग्जाम्स आते रहते हैं, क्योंकि देखो एक बार अगर आपका मैथ्स अच्छा हो गया तो आपकी जीके इंग्लिश रीजनिंग तो ऑलरेडी ठीक ठाक ही थी, मैथ्स भी अच्छा हो गया, तो फिर मैक्सिमम एग्जाम्स के लिए आप एलिजिबल रहते हो। और मैक्सिमम एग्जाम्स में पैटर्न लगभग सेम जैसा ही रहता है, ज़्यादा कोई उसमें वेरिएशन नहीं होता। जैसे हम लोग जो कोर्स अपना पढ़ा रहे हैं वो हम लोग एक एग्जाम को टारगेट करके नहीं पढ़ा रहे, वो एक जो जनरल syllabus होता है उसको लेकर के कर रहे हैं। तो इसीलिए अगर आप मैथ्स थोड़ा भी कर सकते हो तो फिर सी एच एस एल या दूसरे जो एग्जाम है उसके तरफ भी थोड़ा थोड़ा जा सकते हो, अपने ऑप्शंस आपको ओपन रखने चाहिए। या फिर अगर आप उनमें से हो जिनको लगता है कि मैथ्स बिल्कुल भी एक ऑप्शन नहीं है, आप मैथ्स नहीं सीख सकते या सीखना ही नहीं चाहते, वो आपकी मर्जी है, कोई भी आपका सर्कमस्टांस हो सकता है, तो आप अपने अभी शॉर्ट हैंड वाले जो स्किल्स है उसको शार्पन करो। और जो दूसरे एग्जाम्स है जिसमें स्टेनो को मांगा जाता है, यानी स्टेनो का स्किल टेस्ट रिक्वायर्ड होता है, वैसे एग्जाम्स दे सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अभी इसरो वाला एक आया हुआ है, तो इसरो के अंदर भी स्टेनोग्राफर्स की वैकेंसी और भी बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स निकलते हैं जिसमें थोड़ी थोड़ी वैकेंसीज होती है, चालीस पचास सौ दो सौ इस तरह की वैकेंसीज होती है, बट बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स आते रहते हैं, तो आप वैसे एग्जाम्स के भी फॉर्म डाल सकते हो। एक बार अगर आपका शॉर्ट हैंड में आपको कॉन्फिडेंस आ गया कि एट्टी या हंड्रेड वर्ड पर मिनट आप आराम से बना रहे हो, ज़्यादातर में एट्टी ही मांगा जाता है, तो उसके बाद दूसरे एग्जाम्स को भी आप दे सकते हो। उसके अंदर कॉम्पिटिशन थोड़ा सा कम होता है क्योंकि स्किल टेस्ट ज़्यादा लोगों को आती नहीं है। और अगर आप इसको बहुत ज़्यादा अच्छा कर लेते हो तो जो फिर जो हाईकोर्ट वाले जो होते हैं वो तो खैर ड्रीम होता है किसी भी स्टेनोग्राफर एस्पिरेंट का, तो उसके ऊपर आपको पता ही होगा। तो इस तरह से आप एक अप्रोच लेकर के चलोगे तो आपके मैक्सिमम चांस बनेंगे जॉब के, और आपका जो साल है बहुत अच्छा रहेगा। आपको at the end of the day job चाहिए है तो जॉब इसके इस अप्रोच के साथ बहुत अच्छी तरीके से आपको मिल सकती है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल पे आपको अच्छी गाइडेंस मिलेगी। जाते जाते मैं आपको थैंक यू बोलना चाहता हूँ जिनका यहाँ पे फ़ोटो और वीडियो फ़ोटो और नाम माफ़ कीजिएगा यहाँ पे आ, दिख रहा है, ये हमारे चैनल के मेंबर बने हैं और मेंबरशिप लेने से हमें बहुत बड़ा सपोर्ट होता है, तो हम आपको थैंक यू बोलते हैं। और भी दूसरे लोग भी हैं जिन लोगों ने हमारे कोई भी प्रोडक्ट को बाई किया है, या फिर हमारा आपने नौ रुपये वाला जो हमारा एक छोटा सा शॉर्ट नोट्स है अगर वो भी आपने लिया है, या फिर आप हमारा पिछले बार जो हमारा मॉक टेस्ट था अगर आपने मॉक टेस्ट लिया है तो सबको बहुत बहुत थैंक यू, क्योंकि आपकी वजह से हम लोग इंडिपेंडेंट हो गए हैं। अब हम लोगों को कोई भी थर्ड पार्टी कंपनीज की स्पॉन्सरशिप लेने की ज़रूरत नहीं होती, तो हम लोग अपने आप अपना खर्चा खुद ही निकाल लेते हैं, चैनल को सस्टेन कर लेते हैं, और ऐप में भी आपको जो मेंटेनेंस के खर्चे हैं वो हम लोग दे लेते हैं। तो थैंक यू वेरी मच. अगर आप लोग कोई भी छोटा सा सपोर्ट करने के लिए हमारा कोई भी एक प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो हमारे ऐप को जाकर के गूगल प्ले से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप कुछ नहीं भी लेना चाहते तो एटलीस्ट वहाँ पर जाकर के आप फ्री मॉक टेस्ट का तो लगा ही सकते हैं, और थोड़ा हमारा डाउनलोड्स भी अच्छा दिखेगा उससे, तो आप जाकर के उसको ज़रूर यूज़ करें। उसमें कोई फ्री मॉक टेस्ट में कोई चार्जेस नहीं है, आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर फ्यूचर में कोई प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स लेना चाहें तो एक बार कंसीडर ज़रूर कीजिएगा कि Exam Cluster नाम का भी एक ऐप है, उसके अंदर भी कुछ चीज़ें हैं, जनरल अवेयरनेस का कोर्स है, जीके का Super Short notes है, और स्टेनो का मॉक टेस्ट भी है जो पिछले बार बहुत सारे लोगों ने लिया था, अभी तो उसका प्राइस भी काफ़ी कम हुआ है, थर्टी नाइन रुपीज़ हुआ हुआ है। तो वो सब चीज़ें आप ले सकते हो। बाकी हम लोग फ्यूचर में एक काम कर रहे हैं कि जो हम लोगों की कोशिश है, ऐसा हो पाएगा नहीं हो पाएगा नहीं पता क्योंकि रिसोर्सेज लगते हैं, लेकिन स्टेनो के जो प्रीवियस ईयर वाले क्वेश्चन उसको मॉक फॉर्म में यानी कि फ्री में बिल्कुल हम लोग डालें और मॉक टेस्ट का जैसा पैटर्न आता है एग्जैक्ट एग्जाम में वैसा हम लोग उसको अपलोड करना चाह रहे हैं, ताकि जो ऐसे बच्चे हैं जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते बिल्कुल मॉक टेस्ट लेना, जिनके लिए थर्टी नाइन रुपीज़ भी बड़ा अमाउंट है, तो वैसे लोग फ्री में अगर अवेल करना चाहते हैं तो उनके लिए हम लोग करना चाहते हैं। लेकिन ऑफकोर्स इसमें जो डेटा एंट्री वाली चीज़ें हैं, बहुत सारे काम हम लोगों को बैकएंड में करने होंगे, तो ये हो पाएगा नहीं हो पाएगा पता नहीं, बट हम लोग अपनी बेस्ट कोशिश करेंगे कि अगले जो स्टेनो एग्जाम तक हम लोग इसको अवेलेबल करवा दें। तो आई होप आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।